Hello everyone, welcome back to YouTube channel. दोस्तों आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि 2023 में अक्षय तृतीया कब है और अक्षय तृतीया के दिन पूजा कैसे करनी चाहिए, इसकी संपूर्ण जानकारी आज मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। तो दोस्तों अक्षय तृतीया के दिन मटके की पूजा करी जाती है और गेहूँ की पूजा करी जाती है, गेहूँ का दान दिया जाता है। तो दोस्तों एक मटका लेंगे और उसके गर्दन तक जल भर देंगे, उसमें गंगा जल भी थोड़ी सी डालेंगे। उसके बाद हम डाल देंगे चीनी। दोस्तों चीनी आप एक कटोरी दो कटोरी भी डाल सकते हैं। उसके बाद चने की दाल डालेंगे, उसके ऊपर ढक्कन लगा देंगे। दोस्तों ढक्कन के ऊपर आप दिया भी लगा सकते हैं या फल भी रख सकते हैं और उसे गर्दन में कलावा लपेटने चाहिए। दोस्तों मैंने यहाँ पर रखे खरबूज, तरबूज, आपको जो इच्छा है रख सकते हैं। उसके बाद कलश में जो मटके हैं उसमें बनाने चाहिए स्वास्तिक, या फिर आप सिंपल से बिंदी भी लगा सकते हैं। दोस्तों इस वर्ष 2023 में अक्षय तृतीया 22 अप्रैल दिन शनिवार को हो। दोस्तों इस दिन सोने चांदी की खरीदारी करनी चाहिए और सोने चांदी की पूजा करनी चाहिए। और दोस्तों कहा जाता है कि अक्षय तृतीया से कोई भी काम हम शुरू कर सकते हैं और अक्षय तृतीया के दिन जो भी हम काम करते हैं उसका पुण्य जो होता है ना वो कभी समाप्त नहीं होता। दोस्तों कहा जाता है कि अक्षय तृतीया के दिन भगवान परशुराम का जन्म हुआ था, जो परशुराम भगवान विष्णु जी के ही अवतार माने जाते हैं। तो दोस्तों स्वास्तिक बनाने के बाद अब हम लाल रंग के कुमकुम से टीका लगा देंगे और दोस्तों खरबूज में भी टीका लगा देंगे। दोस्तों क्योंकि आज खरबूज तरबूज की ही पूजा करी जाती है। उसके बाद दोस्तों फूलों की माला चढ़ा देंगे। फूलों की माला नहीं है तो कोई बात नहीं, सिंपल सा फूल भी चढ़ा सकते हैं। दोस्तों इस दिन अक्षय तृतीया के दिन भगवान विष्णु जी की, माता लक्ष्मी जी की पूजा करी जाती है और शालिग्राम जी की भी पूजा करी जाती है, क्योंकि भी भगवान विष्णु जी की अवतार माने जाते हैं। तो इनमें हम चंदन का लेप लगाएंगे, क्योंकि अक्षय तृतीया के दिन भगवान विष्णु जी को, राधा कृष्ण जी को, लड्डू गोपाल जी को चंदन का लेप लगाया जाता है। तो हम शालिग्राम जी को चंदन का लेप लगा करके और लाल कुमकुम का टीका लगा देंगे, इनका श्रृंगार कर देंगे। उसके बाद दोस्तों जैसे कि भगवान विष्णु जी लक्ष्मी जी की पूजा करी जाती है तो आपको जल छिड़कना है। तो दोस्तों मैंने जल छिड़क कर पहले से सब कुछ तैयारी कर ली थी, इसलिए मैंने वीडियो बिल्कुल छोटी से बनाई है ताकि कोई भी वीडियो को देख ले। तो मैंने भगवान विष्णु जी के ऊपर जल छिड़क करके और साफ़ कर लिया था कपड़े से। तो मैंने टीका लगा दी, अक्षय चढ़ा दिया और उसके बाद हम लास्ट में पुष्प चढ़ा देंगे। तो दोस्तों आप जब पूजा कीजिएगा तो जल छिड़क लीजिएगा, क्योंकि मैंने जल जैसे कि मैंने बताया मैंने पहले से ही जल छिड़क लिया था और शालिग्राम जी को मैंने पहले से ही स्नान करा करके रख लिया था ताकि वीडियो लंबी ना हो, क्योंकि लंबी वीडियो कोई देखता नहीं है। उसके बाद हम फूल चढ़ा देंगे। माता लक्ष्मी जी को लाल फूल पसंद होती है तो मैंने लाल चढ़ाया है। भगवान विष्णु जी को पीले रंग के फूल पसंद होते तो मैंने पीला चढ़ाया है। उसके बाद थोड़े से भोग दे देंगे और चने की दाल चढ़ाई जाती है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि चने की दाल और गेहूं की ही पूजा होती है, खरबूज तरबूज की पूजा होती है। तो मैंने और उसके बाद भोग लगाने के बाद जल दिए जाते हैं और इस जल में भी थोड़े से चने का दाल डाल देंगे।
उसके बाद हम ऋतु फल का भोग लगाएंगे। तो जैसे कि ऋतु फल ककड़ी, खीरा, आम, खरबूज, तरबूज इस सीजन में मिलते हैं, तो इन चीज़ों का भोग लगाई जाती है। उसके बाद लास्ट में धूप दिखाई जाती है। धूप दिखा करके और उसके बाद लास्ट में फिर आरती करी जाती है। दोस्तों आप दक्षिणा भी चढ़ाइएगा, आपका जो समर्थ हो आप दक्षिणा चढ़ाइएगा। और दक्षिणा चढ़ाने के बाद आरती करने के बाद भगवान से हाथ जोड़कर क्षमा याचना मांगिएगा। और दोस्तों इस दिन अक्षय तृतीया के दिन सोने चांदी की खरीदारी की जाती है और सोने चांदी की पूजा भी की जाती है, तो आप पूजा भी कर लीजिएगा। और कोई शुभ काम अगर आपको करना हो तो अक्षय तृतीया से आप शुभ काम शुरू कर सकते हैं। दोस्तों अक्षय तृतीया के दिन पूजा करने से सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है, जो मैंने आपको इस वीडियो में पूजा करके दिखाई है और बिल्कुल सरल तरीके से करके दिखाई है। तो अगर आपको वीडियो यूजफुल लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। तो फिर मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।